Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ Football के रूल्स, मेजरमेंट्स, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, कप एंड ट्रॉफियों से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज क्वेश्चन। तो दोस्तों चलिए मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए और अपना जो नॉलेज है उसको चेक कीजिए। एंड दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड दोस्तों हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज क्वेश्चन के भी बनाए गए हैं एंड चैप्टर वाइज एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस कराया गया है। तो इस टाइम में सभी गेम से रिलेटेड प्रैक्टिस करा रही हूँ, तो बने रहिए मेरे चैनल पर डेली बेसिस पे बेहतरीन तैयारी के लिए। चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों कि Football का जन्मदाता देश कौन है? जैसा कि आप सबको पता है, इसका जन्मदाता देश है इंग्लैंड। जैसा कि यह सबसे पहले बहुत प्राचीन काल में मिस्र में हरपास्टीन के नाम से खेला जाता था और इसका अस्तित्व पाया गया था चीन में 300 से 500 ईसा पूर्व में सूचू के नाम से, ठीक है। लेकिन इसका असली विकास हुआ आपका इंग्लैंड में। और दोस्तों इंग्लैंड में इसका बारहवीं सदी में प्रसार हुआ और मंगलवार का दिन वहां पे महान Football दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। इंग्लैंड में मंगलवार का दिन महान Football दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, विश्व की प्रथम प्रतियोगिता कौन सी है? तो दोस्तों Football की विश्व की प्रथम प्रतियोगिता एफए कप है। और एफए कप की शुरुआत कब हुआ दोस्तों? 1971 में, ठीक है। विश्व की प्रथम प्रतियोगिता एफए कप यानी कि एसोसिएशन कप, और इसका शुरुआत कब हुआ? 1971 में, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि विश्व Football संघ यानी फीफा की स्थापना कब हुई, यानी फीफा विश्व कप की स्थापना कब हुई? तो फीफा विश्व कप की स्थापना 21 मई 1904 को हुआ। 21 मई 1904 को पेरिस फ्रांस में हुआ। और उस समय सात देश मिलकर Belgium, France, Holland, Spain, Sweden, Denmark और स्विट्जरलैंड ने मिलकर किया था। इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड एंड प्रथम अध्यक्ष थे श्री गुरिन फ्रांस के एंड वर्तमान अध्यक्ष गियानी इन्फेंटिनो स्विट्जरलैंड के हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व Football संघ यानी फीफा का मुख्यालय कहाँ है? तो अभी मैं तुरंत बताई हूँ, इसका मुख्यालय है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड। कहाँ है? Zurich Switzerland. नेक्स्ट है दोस्तों, विश्व Football संघ यानी फीफा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसके प्रथम अध्यक्ष थे गुरीन, यानी श्री गुरीन कहाँ के थे? फ्रांस के। नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय Football संघ, भारतीय Football संघ यानी ए I F F, जिसका ऑल इंडिया Football फेडरेशन की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना 23 जून 1937 को हुआ शिमला में, ठीक है। 23 जून 1937 को शिमला में हुआ, जिसका हेडक्वार्टर जो है कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। अब वर्तमान अध्यक्ष प्रफुल्ल मनोहर पटेल पटेल हैं ऑल इंडिया Football फेडरेशन के, यानी कि ए I F F के। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि Olympic में Football को कब शामिल किया गया? तो Football को Olympic में कब शामिल किया गया? तो 1908 लंदन Olympic में। कब शामिल किया गया? 1908 लंदन Olympic में। और दोस्तों नेक्स्ट है भारतीय Football संघ ए I F F का मुख्यालय कहाँ है? तो कोलकाता में है, पश्चिम बंगाल के कोलकाता में। नेक्स्ट है Football को एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया? तो एशियाई खेलों में उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में शामिल किया गया। सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा। जैसा कि आपने जाना कि Football को Olympic में 1908 लंदन में शामिल किया गया एंड Football को एशियाई खेलों में उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में शामिल किया गया। जैसा कि आप सब सबको पता है कि एशियाई खेल उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ उन्नीस और भारत के नई दिल्ली से। नेक्स्ट है Football की भारत में पहली प्रतियोगिता कब आयोजित की गई? तो Football की भारत में पहली प्रतियोगिता आयोजित किया गया, कब किया गया दोस्तों? तो Football की भारत में पहली प्रतियोगिता 1988 शिमला में आयोजित किया गया डुरंड कप, ठीक है। पहली प्रतियोगिता डुरंड कप थी जो शिमला में 1988 में आयोजित किया गया दोस्तों, और यह 1988 से 1940 तक शिमला में ही आयोजित किया जाता रहा और अब यह आयोजित होता है दिल्ली में। ये आपको ध्यान में रखना है। और यह भारत की सबसे पुरानी प्रतियोगिता है और विश्व में सबसे पुरानी में आप दूसरी नंबर पर आता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत की सबसे प्राचीन Football प्रतियोगिता कौन सी है?
तो भारत की सबसे प्राचीन Football प्रतियोगिता कौन सी है दोस्तों? अभी तो मैं तुरंत बताई हूँ। पहली प्रतियोगिता उन्नीस सौ अट्ठासी में डुरंड कप आपका खेला गया, जिसमें से आप इसका सही आंसर हो जाएगा डुरंड कप। भारत की सबसे प्राचीन Football प्रतियोगिता कौन सी है? तो डुरंड कप है। कब शुरुआत हुई इसकी? उन्नीस सौ अट्ठासी शिमला से। नेक्स्ट Football का प्रथम विश्व कप कब आयोजित किया गया? तो दोस्तों Football का प्रथम विश्व कप 1930 में, 13 जुलाई 1930 में उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में आयोजित किया गया। ठीक है, वो जैसा कि दोस्तों Football विश्व कप जो है 13 जुलाई 1930 उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में आयोजित किया गया और 2022 में यह दोहा कतर में होगा। ठीक है, हो रहा है। इसमें फीफा विश्व कप हो रहा है, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं। कहाँ पे? दोहा के कतर में 2022 का। 2018 में कहाँ हुआ था? रसिया में। नेक्स्ट है दोस्तों कि Football का प्रथम विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया? तो अभी मैं तुरंत बताई हूँ कहाँ आयोजित किया गया था, उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में। तो मोंटेवीडियो उरुग्वे यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है Football विश्व कप को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो Football विश्व कप को पहले जूलियस रिमेट ट्रॉफी के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है Football का प्रथम अर्जुन पुरस्कार किस खिलाड़ी को दिया, प्राप्त किया? किस खिलाड़ी ने प्राप्त किया? तो पीके बनर्जी ने। किसने प्राप्त किया? पीके बनर्जी ने। नेक्स्ट Football में प्रथम अर्जुन पुरस्कार किस सन में हुआ तो प्राप्त किया गया, दिया गया? तो 1961 में पीके बनर्जी को दिया गया था। कब? 1961 में पीके बनर्जी को दिया गया था। नेक्स्ट Football में सबसे पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने जीता था? तो सैयद नईमुद्दीन ने जीता था। किसने जीता था? सैयद नईमुद्दीन ने। नेक्स्ट है Football में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किस सन में दिया गया? तो यह दिया गया 1990 में। किसको दिया गया? सैयद नईमुद्दीन को। नेक्स्ट है Football की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का क्या नाम है? तो Football की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का नाम है संतोष ट्रॉफी। क्या नाम है? संतोष ट्रॉफी। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संतोष ट्रॉफी, इसकी शुरुआत 1941 में हुआ था। नेक्स्ट है जूनियर राष्ट्रीय Football ट्रॉफी का क्या नाम है? तो जूनियर राष्ट्रीय Football ट्रॉफी का नाम है doctor B C Roy trophy. Next है राष्ट्रीय सब जूनियर Football प्रतियोगिता का क्या नाम है? तो राष्ट्रीय सब जूनियर Football प्रतियोगिता का नाम है मीर इकबाल हुसैन ट्रॉफी। 1977 में शुरुआत हुआ। नेक्स्ट है अंतर विद्यालय Football ट्रॉफी का क्या नाम है? तो क्या नाम है? सुब्रतो कप। ठीक है, यह 1960 से शुरुआत हुआ।
नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय महिला Football प्रतियोगिता कौन सी है? तो राष्ट्रीय महिला Football प्रतियोगिता है बेगम हजरत महल ट्रॉफी। नेक्स्ट है, जैसा कि दोस्तों आपने जाना कि Football की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता संतोष ट्रॉफी, जूनियर पुरुष प्रतियोगिता doctor BC Roy trophy and sub junior पुरुष प्रतियोगिता मीर इकबाल हुसैन ट्रॉफी एंड अंतर विद्यालय ट्रॉफी में सुब्रतो कप एंड सीनियर महिला में, में बेगम हजरत महल ट्रॉफी। ये आपके वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें से एक न एक क्वेश्चन हर बार पूछ ही देता है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। और इसके अलावा दोस्तों इसमें आपके हैं जैसे कि Durand cup, Rovers cup, Chakola gold cup, Nagji trophy, Vittal trophy, Tata memorial trophy, Pacific trophy, Copa cup, Caesars cup, ये आपके वेरी इंपॉर्टेंट है इसमें Football के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के Football के स्टेडियम का नाम बताइए। तो यहाँ पे ऑप्शन है Salt Lake stadium Kolkata, Jawaharlal Nehru stadium Nai stadium New Delhi, Ambedkar stadium Delhi, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे, ये सभी स्टेडियम आपके Football के हैं। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा Football का स्टेडियम है? लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर स्टेडियम हैदराबाद, ताल कटोरा स्टेडियम दिल्ली, पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला। यहाँ पे ए एंड सी दोनों कौन सही है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, ए एंड सी दोनों, यानी कि Lal Bahadur stadium Hyderabad and Punjabi stadium university Patiala. जैसे Football के मैदान की लंबाई कितनी होती है? जैसा कि आपको पता ही होगा कि Football के मैदान की लंबाई 100 से 130 गज में होता है। ठीक है, कितना? 100 से 130 गज में होता है। 100 से 130 गज, यानी कि गज में 100 से 130 गज है और मीटर में हो जाएगा 90 से 120 मीटर लंबाई। नेक्स्ट है, Football के मैदान की चौड़ाई कितनी होती है? तो Football के मैदान की चौड़ाई होती है 50 से 100 यार्ड, यानी कि 50 से 100 गज, और इसको मीटर में कहेंगे तो 45 से 90 मीटर हो जाएगा। कितना? 45 से 90 मीटर। नेक्स्ट है, Football के मैदान के लाइन की मोटाई कितनी होती है? तो दोस्तों Football के मैदान की जो लाइन होती है वो 7 इंच की होती है, यानी कि 12.5 सेंटीमीटर।
और दूसरे नंबर पर दोस्तों Hockey का होता है तीन इंच यानी कि साढ़े सात सेंटीमीटर का होता है। उसके बाद सबसे कम होता है Badminton का जो चार सेंटीमीटर का होता है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मैच में Football के फील्ड की लंबाई व चौड़ाई कितनी निर्धारित की गई है? तो अंतर्राष्ट्रीय मैचों में 120 गुणे अस्सी गज का निर्धारित किया गया है। कितना? 120 गुणे अस्सी गज, यानी 120 लंबा और 100 और 80 गज चौड़ा। नेक्स्ट Football के मध्य वृत्त का अर्धव्यास कितना होता है? तो Football के मध्य वृत्त का अर्धव्यास यानी रेडियस कितना होता है? 10 गज, यानी कि 9.15 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Football का गोल क्षेत्र कितना होता है? तो इसमें एक गोल क्षेत्र होता है, एक पेनाल्टी क्षेत्र होता है। तो गोल क्षेत्र जो होता है वह आपका गोल क्षेत्र कितना होता है? बीस गुणे छह गज का होता है। गोल क्षेत्र कितना होता है? बीस गुणे छह गज का, यानी कि अठारह दशमलव तीन दो गुणे पाँच दशमलव पाँच मीटर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Football में पेनाल्टी क्षेत्र कितना होता है? जैसा कि चित्र में दिख रहा है, ये पेनाल्टी क्षेत्र है, ये होता है चौवालीस गुणे अठारह गज, यानी चौवालीस गज लंबा और अठारह गज चौड़ा, यानी इसको मीटर में कहेंगे तो चालीस दशमलव तीन दो गुणे सोलह दशमलव पाँच मीटर। नेक्स्ट है, Football में पेनाल्टी आर्क का अर्धव्यास कितना होता है? तो पेनाल्टी आर्क का अर्धव्यास होता है दस गज, जैसा कि ये पेनाल्टी आर्क है। नेक्स्ट है, Football में पेनाल्टी स्पॉट कितनी दूरी पर होता है? तो जैसा कि आप सबको पता है, यह बारह गज की दूरी पर होता है पेनाल्टी स्पॉट, यानी कि ग्यारह मीटर की दूरी पर। गज में बारह गज और मीटर में पूछेगा तो ग्यारह मीटर, ये आप ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। सभी क्वेश्चन आपके पढ़े हुए ही हैं। आपने इसमें कितना स्कोर किया ये बताइए, और कहीं पर मिस्टेक हुआ हो तो भी बताइए। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। जो भी डाउट होगा उसे भी कमेंट में बताइए, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। और डेली बेसिस पे आप जुड़े रहिए, क्योंकि बहुत सारी वैकेंसियाँ आ ही रही हैं। के बी एस भी आया है, टी जी टी भी आया है एंड एल टी ग्रेड आने वाला है। तो आप तैयारी में लग जाइए और डेली बेसिस पे मैं इस चैनल पे वीडियोज अपलोड करती हूँ, तो आप बने रहिए मेरे चैनल पे। फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।